प्रिय छात्र नमस्कार, हम कंप्लीट कर रहे हैं हिंदी के प्रश्न बैंक की इकाई एक को। तो आइए इनके उत्तर देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो पहला हो जाएगा हिंदी के पद्य साहित्य का दूसरा काल है, तो इसका आंसर याद रखना है भक्ति काल। फिर इसके पश्चात दूसरा प्रश्न देख लेते हैं, आधुनिक काल का आरंभ होता है, तो ध्यान रखना है जो आधुनिक काल है वो संवत 1900 से प्रारंभ होता है। इसके पश्चात हम देख लेते हैं तीसरा प्रश्न, छायावाद के आधार स्तंभ कवि नहीं है, ध्यान रखना है नहीं पूछा है, तो निराला, जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, ये तीनों तो आधार स्तंभ कवि हैं, लेकिन सूरदास जी छायावाद के आधार स्तंभ कवि नहीं है। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक चार की ओर। प्रयोगवाद के कवि हैं, तो यहाँ पर याद रखना है सुमित्रा महादेवी और तुलसीदास, ये तो अलग हो जाएंगे, प्रयोगवाद के कवि हो जाएंगे अज्ञेय, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अज्ञेय। फिर चलते हैं प्रश्न क्रमांक पांच की ओर। प्रश्न क्रमांक पांच में नई कविता के कवि हैं, तो नई कविता के जो कवि हैं इन चारों में हैं वो हैं रघुवीर सहाय। आपको याद रखना है नई कविता के कवि हैं रघुवीर सहाय। इसके पश्चात हम चलते हैं छठे प्रश्न की ओर। छठे प्रश्न में भक्ति काल की समय सीमा है, तो भक्ति काल की जो समय सीमा है वो संवत 1375 से 1700 तक है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा हमारा खावाला। सातवां प्रश्न है, प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है, तो याद रखना है सन 1943 से प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है। नंद नंदन का प्रयोग किया गया है, तो किसके लिए किया गया है, यहां पर याद रखना है नंद नंदन यानी भगवान कृष्ण के लिए इस शब्द का प्रयोग किया गया है। यदि लंका विजय करनी है तो इस पूरा वीडियो को आपको देखना पड़ेगा। आइए चलते हैं हम प्रश्न क्रमांक नौ पर। नौवां है, गोपियों को ज्ञान व योग की बातें लगती हैं, तो कैसी लगती हैं, ध्यान रखना है कड़वी ककड़ी सी लगती है, उन्हें कड़वी लगती हैं और कैसी लगती हैं, ककड़ी के समान कड़वी लगती हैं। इसके पश्चात दसवां प्रश्न है, गोपियों ने कृष्ण की तुलना की है, तो गोपियों ने कृष्ण की तुलना किससे की है, यहां पर हमें ध्यान रखना है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हारिल की लकड़ी से। गोपियों ने जो कृष्ण की तुलना की है वो हारिल की लकड़ी से की है। इसके पश्चात ग्यारहवां प्रश्न देख लेते हैं। ग्यारहवां प्रश्न है, व्याधि शब्द का अर्थ है आधार, रोग, चिंता, विरह, तो क्या हो जाएगा ग्यारहवें का आंसर, यहां पर हो जाएगा खा, रोग। यदि आपको आंसर पता है तो आप कमेंट में भी इनको बताते चलें। आइए चलते हैं प्रश्न क्रमांक बारह की ओर। प्रश्न क्रमांक बारह में सूर के पद में भाषा है, तो कैसी भाषा है, ध्यान रखना है सूर के पद में ब्रज भाषा है। सूरदास जी ने ब्रज भाषा में अपनी रचनाएं की।
इसके पश्चात तेरहवां प्रश्न है, तेरहवां है कि मर्यादा ने लही के माध्यम से मर्यादा की बात कही है, तो किससे कही है? प्रेम संबंध की। इसका राइट आंसर हो जाएगा गा वाला। इसके पश्चात अपन चलते हैं अगले प्रश्न में। अगला प्रश्न है सूरदास के गुरु थे। इस ये बहुत आईएमपी प्रश्न है, इसको ध्यान रखना है। तो जो सूरदास के गुरु थे वो थे वल्लभाचार्य। ध्यान रखना है, सूरदास के गुरु वल्लभाचार्य हैं। सूर के आराध्य हैं, यानी कि सूरदास के आराध्य कौन है? तो याद रखना है पंद्रहवें का राइट आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण। यदि पूछा जाए तुलसीदास के आराध्य कौन है तो याद रखना है श्री राम। पुर यानी पात का अर्थ है, सोलवा का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर ध्यान दीजिए, सोलवा का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा कमल का पत्ता। फिर आगे चलते हैं, प्रश्न सत्रह, सूर्य की रचना नहीं है। ध्यान देना है, सूरदास की रचना नहीं है। कौन सी नहीं है? सूरसागर है, सूर सूरावली है, साहित्य लहरी है। जी हाँ, विनय पत्रिका नहीं है, ये हमारे तुलसीदास जी की रचना है विनय पत्रिका। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक अठारह पर। प्रश्न है परशुराम को व्यंग भरे उत्तर दिए, तो किसने दिए? आप सभी को पता है, लक्ष्मण ने दिए। इसके पश्चात शिव धनुष के टूटने पर क्रोधित हो उठे, कौन हुए थे? सबको याद होगा, परशुराम। बीसवां प्रश्न पर चलने से पहले निवेदन है कि इनको आप बार-बार इस वीडियो को देखें ताकि ये पूरे के पूरे विकल्प आपको याद हो जाएंगे। इकाई एक से सत्रह नंबर का आना है, समझ लो आपके सत्रह नंबर आपकी मुट्ठी में हो जाएंगे। आइए चलते हैं प्रश्न क्रमांक बीस पर। रामचरितमानस की भाषा है, तो यहां पर आपको ध्यान रखना है जो रामचरित लिखी गई है वो अवधि है। इसके पश्चात राम लक्ष्मण के गुरु का नाम था, तो राम लक्ष्मण के गुरु का क्या नाम था सबको पता होगा। प्रश्न क्रमांक इक्कीस का राइट आंसर हो जाएगा हमारा विश्वामित्र, विश्वामित्र महामुनि ज्ञानी। इसके पश्चात सहस्त्रबाहु का वध किया था, किसने किया था? प्रश्न क्रमांक बाईस का उत्तर क्या हो जाएगा? यहां पर सहस्त्रबाहु का जो वध है वो परशुराम जी ने किया था, इसका राइट आंसर हो जाएगा परशुराम। अब चलते हैं प्रश्न क्रमांक तेईस पर। प्रश्न क्रमांक तेईस में कवि अपनी आत्मकथा को बता रहा है, किसे बता रहा है? प्रश्न क्रमांक तेईस का उत्तर हो जाएगा भोली को। उसने अपनी आत्मकथा भोली को बताई थी। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक चौबीस पर। थके पथिक की पंथा में अलंकार है, इसमें कौन सा अलंकार है वो हमें बताना है। तो प्रश्न क्रमांक चौबीस का आंसर हो जाएगा अनुप्रयास, अनुप्रास। ठीक है, गा वाला राइट आंसर हो जाएगा। इसके पश्चात हम चलते हैं पच्चीस पर। तो छायावाद के प्रतिनिधि कवि हैं, तो छायावाद के प्रतिनिधि कवि कौन हो जाएंगे? यहां पर मोस्ट आईएमपी प्रश्न है ये, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद।
अगला प्रश्न है, प्रसाद जी को कामायनी पर पारितोषिक मिला, यानी कि जयशंकर प्रसाद जी की जो रचना कामायनी है उस पर उन्हें कौन सा पुरस्कार मिला? तो आपको यहाँ पर याद रखना है कामायनी पर मंगला पारितोषिक मिला था। ठीक है, चलते हैं प्रश्न क्रमांक 27 पर। जयशंकर प्रसाद का संग्रह नहीं है, इनमें से आपको बताना है जो इनका संग्रह नहीं है, यानी कि जो इनकी रचना नहीं है। तो आकाशदीप इनकी रचना है, आंधी इनकी रचना है, इंद्रजाल इनकी रचना है, साय में धूप ए इनकी रचना नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घा वाला। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 28 पर। 28 है, उत्साह कविता में बादल प्रतीक है, यानी कि जो उत्साह कविता है उसमें बादल का प्रतीक कवि किसे माना है? तो प्रश्न क्रमांक 28 का आंसर हो जाएगा क्रांति का। जो उत्साह कविता में बादल का जो प्रतीक है वो क्रांति का है। इसके पश्चात चलते हैं हम प्रश्न क्रमांक 29 पर। प्रश्न क्रमांक 29 में है, कवि ने बादलों को किसकी कल्पना के समान पाले हुए माना है? तो इसका राइट आंसर जो 29 का है वो हो जाएगा बाल कल्पना का वाला। इसके पश्चात चलते हैं प्रश्न क्रमांक 30 पर। कवि ने बादलों के लिए विशेषण प्रयोग किया है, तो कवि ने बादलों के लिए कौन सा विशेषण प्रयोग किया है? तो प्रश्न क्रमांक 30 का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा नवजीवन वाले, घा नंबर का नवजीवन वाले। ठीक है, अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 31 पर। कवि बादलों से बरसने का आवाहन कर रहा है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर आकाश को घेर कर बरसने को इस प्रकार का आह्वान कर रहा है। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 32 पर। 32 में है, कवि ने तृप्त धरा के माध्यम से संकेत किया है, तो किसका संकेत किया है? प्रश्न क्रमांक 32 का राइट आंसर हो जाएगा जन सामान्य की पीड़ा। कवि ने तृप्त धरा के माध्यम से संकेत किया है तो जन जन सामान्य की पीड़ा का। मोस्ट आईएमपी है ये, आपका अभी प्री बोर्ड में भी आया था। आइए आगे चलते हैं। ध्यान रखना है 80% पेपर आपका प्रश्न बैंक से ही पूछा जाना है, इसलिए इसकी तैयारी आपको बहुत अच्छे से करनी होगी। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 33 पर। प्रश्न है, नाश और निर्माण के रचनाकार हैं, तो नाश और निर्माण के रचनाकार कौन है? तो आपको ध्यान रखना है गिरिजा कुमार माथुर जी हैं। जी हाँ, इसका राइट आंसर हो जाएगा गिरिजा कुमार माथुर। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 34। गिरिजा कुमार माथुर के अनुसार प्रभुता का शरण बिंब है, तो प्रभुता का शरण बिंब क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा का वाला मृग तृष्णा।
इसके पश्चात हम चलते हैं नई कविता के समर्थक कवि हैं। तो नई कविता के समर्थक कवि कौन हो जाएंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गिरिजा कुमार माथुर। गिरिजा कुमार माथुर से रिलेटेड यहां पर तीन प्रश्न हो गए हैं, इनको आपको ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक 36 पर। तो लकड़ी जैसी दिखाई मत देना से मां का क्या आशय है? तो यहां पर इसका जो छत्तीसवां का राइट आंसर हो जाएगा दुर्बलता को ताकत बनाने के लिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा दुर्बलता को ताकत बनाने के लिए, मां का यही आशय है, है ना। फिर चलते हैं हम प्रश्न क्रमांक सैंतीस पर। तो सूरत निरत काव्य संग्रह के कवि हैं। सूरत निरत काव्य संग्रह के कवि कौन है? तो सैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऋतुराज, ध्यान रखना है। इसके पश्चात लास्ट विकल्प है कन्यादान कविता में नारी के किस भाव की अभिव्यक्ति है? तो किस भाव की अभिव्यक्ति है? संवेदनशीलता की। घा वाला राइट आंसर हो जाएगा। तो ये हो गए आपके संपूर्ण इकाई एक के सही विकल्प, इन्हीं में से आपके सही विकल्प आने हैं। गणित की आपने यदि तैयारी शुरू कर दी है तो उस पर भी मैंने वीडियो बनाए हैं, आप वहां जाकर वीडियो देख सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। बहुत बहुत धन्यवाद।